हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Electrical Gopal में। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। जैसा कि मैंने आप सभी से प्रॉमिस किया था कि मैं आपके लिए DRDO CEPTAM-10 admin and allied की यहाँ पे जितनी भी पोस्ट निकली हैं सभी पोस्ट के लिए जो GK GS यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आपके लिए यहाँ पे GK GS के क्वेश्चंस कराऊंगा, तो दोस्तों आज की वीडियो यहाँ पे आप देख सकते हैं GK GS के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पे होने वाली है। दोस्तों यह क्वेश्चन बार बार किसी ना किसी एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं, तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। दोस्तों वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा DRDO CEPTAM-10 admin and allied के एडमिट कार्ड यहाँ पे कब तक आ सकते हैं। आपके एडमिट कार्ड के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन मैं इस वीडियो के अंत में बताऊंगा। सबसे पहले जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, दोस्तों सबसे पहले हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, उसके बाद में जो भी इंफॉर्मेशन है वो इंफॉर्मेशन को डिस्कस करेंगे। और दोस्तों मैं आपके लिए GK GS के लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन और देने वाला हूँ। एक मैं आपके लिए दो सौ क्वेश्चन की पीडीएफ प्रोवाइड कराने वाला हूँ आप सभी के लिए, जो कि आपके एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछने वाला है। दो सौ क्वेश्चन होंगे उस पीडीएफ में। दोस्तों पूरी इंफॉर्मेशन मैं दोस्तों आपको इस वीडियो के अंत में बताऊंगा। तो सबसे पहले जो मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चंस करा रहा हूँ, इन क्वेश्चन को अच्छे से यहाँ पे पढ़ लीजिए, समझ लीजिए चीज़ों को, और उसके बाद में दोस्तों जो इन्फॉर्मेशन है उस इन्फॉर्मेशन को आप अच्छे से समझिएगा। दोस्तों इसकी पीडीएफ भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी। इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड कराऊंगा। मैं आपको इसकी पीडीएफ अपने Telegram Channel Electrical Gopal पे प्रोवाइड करा दूंगा, जिसका कि लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आप सभी छात्र Telegram Channel Electrical Gopal से ज्वाइन हो जाइए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले कहना चाहूंगा, जो लोग हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि Electrical Gopal को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों जब तक आपका एग्जाम होगा यहाँ पे एडमिन एंड अलाइड का, तब तक मैं आपके लिए काफ़ी GK GS की वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो दोस्तों हम चलते हैं आज के क्वेश्चंस पे। आज का पहला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, आरबीआई के प्रतीक चिन्ह में कौन सा पेड़ लगा है। दोस्तों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और रैंडम क्वेश्चन है। आप यहाँ पे देखिए आरबीआई के प्रतीक चिन्ह यानी कि जो आरबीआई का लोगो है दोस्तों, उस लोगो में यहाँ पे कौन सा पेड़ बना हुआ है। लोगो में आपको पेड़ बताना है। दोस्तों जो वो पेड़ है ना, वो ताड़ का पेड़ है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आप आरबीआई का लोगो देख सकते हैं, गूगल पे जाकर सर्च कर लीजिए, आरबीआई का लोगो आपको दिख जाएगा, उसमें यहाँ पे आपको ताड़ का पेड़ दिखेगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर दो आप यहाँ पे देखिए, क्वेश्चन नंबर दो आप यहाँ पे देखिए, हमारे सौरमंडल में सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? सबसे छोटा ग्रह कौन सा है अभी सौरमंडल में? देखिए बृहस्पति तो सबसे बड़ा ग्रह है सौरमंडल में, पृथ्वी पे जिस पे हम रहते हैं ये भी यहाँ पे छोटा नहीं है, और मंगल भी काफ़ी बड़ा है। तो दोस्तों सबसे छोटा ग्रह यहाँ पे हो जाता है बुध ग्रह, मरकरी जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं। मरकरी ग्रह जो है वो सभी ग्रहों में सबसे छोटा ग्रह माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर तीन दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर करिए, सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर करिए, कमेंट सेक्शन में आंसर बताइए। क्रिकेट का जन्मदाता किस देश को कहा जाता है? देखिए क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है और इजी क्वेश्चन है। आप सभी लोग यहाँ पे मैच तो देखते ही होंगे, तो आपको ये क्वेश्चन तो आना ही चाहिए। देखिए, भारत को तो नहीं कहा जाता, भारत को तो हॉकी का जन्मदाता एक तरीके से कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा, इंग्लैंड को। दोस्तों क्रिकेट का जन्मदाता इंग्लैंड को कहा जाता है। अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार को, आईपी का पूरा नाम क्या है? दोस्तों आईपी का आपको पूरा नाम बताना है यहाँ पे। What is the full form of IP? Internet provider ये भी नहीं है, इंटरनेट प्राइवेसी ये भी नहीं है, इनमें से कोई नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा, इंटरनेट प्रोटोकॉल। दोस्तों आईपी की जो फुल फॉर्म है वो इंटरनेट प्रोटोकॉल है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर पाँच आप यहाँ पे देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है, भारत में शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन बार बार ये वाला एग्जाम में रिपीट होता है कि शिक्षक दिवस जो है भारत में कब मनाया जाता है। ये मनाया जाता है पाँच सितंबर को। दोस्तों हर साल पाँच सितंबर को हम अपने भारत में शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? देखिए क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है दोस्तों? गौतम बुद्ध से बार बार ये क्वेश्चन पूछता है कि गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या है। दोस्तों गौतम बुद्ध के बचपन का नाम है सिद्धार्थ। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। एक क्वेश्चन आपको ये बताना है कि गौतम बुद्ध की जन्म स्थली कहाँ है, कि गौतम बुद्ध की जन्म स्थली का क्या नाम है और वह कहाँ पे है। ये क्वेश्चन बार बार पूछता है। देखिए गौतम बुद्ध की जो जन्म स्थली है उसका नाम है लुम्बिनी, लुम्बिनी, ठीक है, लुम्बिनी उसका नाम है। और ये कहाँ पे है? ये है दोस्तों नेपाल में, नेपाल में लुम्बिनी है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसका तो सिद्धार्थ हो जाएगा, लेकिन ये क्वेश्चन बार बार पूछता है तो आप इस क्वेश्चन को भी कहीं ना कहीं नोट डाउन कर लीजिए। और दोस्तों मैं आपको इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड कराने वाला हूँ, पूरे अंत में बताऊंगा, हर एक पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर करूंगा। पहले आप क्वेश्चन को अच्छे से समझ लीजिए। क्वेश्चन नंबर सात आप यहाँ पे देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, राष्ट्रीय गीत हमारे भारत का जो है वंदे मातरम, उसके रचयिता कौन है आपको ये बताना है। देखिए वंदे मातरम के रचयिता यहाँ पे बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय हैं, Bankim Chandra Chattopadhyay. Option number B यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और एक क्वेश्चन ये पूछता है, जो राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है ये कहाँ से लिया गया है? ये दोस्तों आनंद मठ, आनंद मठ पुस्तक से लिया गया है, आनंद मठ पुस्तक से लिया गया है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर एट आप देख सकते हैं, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? देखिए वेदों से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है आजकल, आजकल ट्रेंडिंग में चल रहे हैं वेदों से क्वेश्चन। तो आप यहाँ बताएंगे सबसे पुराना वेद कौन सा है। तो देखिए ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा, ऋग्वेद। ऋग्वेद को अपने भारत में सबसे पुराना वेद माना जाता है, सबसे पुराना वेद माना जाता है ऋग्वेद को, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर आप नाइन देखेंगे यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत का सबसे बड़ा सैन्य पुरस्कार कौन सा है? देखिए क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, which is the biggest military award of India. यहाँ पे आप देखिए ऑप्शन नंबर बी को, परमवीर चक्र को यहाँ पे दोस्तों भारत का सबसे बड़ा सैन्य पुरस्कार कहा जाता है, ठीक है। यही है हमारा भारत का सबसे बड़ा सैन्य पुरस्कार माना भी जाता है परमवीर चक्र। तो इसका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देखिए, क्वेश्चन नंबर दस है, किस भारतीय राज्य को मसालों का बगीचा कहा जाता है? देखिए क्वेश्चन नंबर 10 कह रहा है किस भारतीय राज्य को मसालों का बगीचा कहा जाता है। यहाँ पे आप देखिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, केरल को। केरल को यहाँ पे भारत में मसालों का बगीचा के नाम से भी जाना जाता है। साथियों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपके एडमिन एंड अलाइड के एग्जाम में पूछने वाला है। और दोस्तों आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, देखिए GK GS तो उसमें आता ही है, तो GK GS के ये क्वेश्चन आपके लिए सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 कह रहा है सुबह का तारा किस ग्रह को कहा जाता है? सुबह का जो तारा यानी कि मॉर्निंग स्टार किस प्लानेट को कहा जाता है? ऑप्शन नंबर सी आप यहाँ पे देखेंगे मंगल ग्रह को। दोस्तों मंगल ग्रह को सुबह का तारा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए अगला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। क्वेश्चन नंबर 12 है, मौर्य साम्राज्य के संस्थापक कौन है? सबसे पहला पॉइंट है मौर्य साम्राज्य के संस्थापक कौन है। उसके बाद है जो भारत के अधिकांश हिस्सों को एकीकृत करने वाला पहला साम्राज्य था, यानी कि भारत के जो अलग-अलग हिस्से थे उनको एक जगह जोड़ा था मौर्य साम्राज्य ने। तो मौर्य साम्राज्य के संस्थापक कौन थे आपको ये बताना है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा, चंद्रगुप्त मौर्य को मौर्य साम्राज्य का संस्थापक माना जाता है। दोस्तों एक क्वेश्चन ये पूछता है कि मौर्य साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? वो था यहाँ पे बृहद्रथ मौर्य। बृहद्रथ मौर्य दोस्तों, बृहद्रथ मौर्य को मौर्य साम्राज्य का अंतिम शासक माना जाता है। तो क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं नोट डाउन कर लीजिए। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए क्वेश्चन नंबर 13 आप यहाँ पे देखिए, मुगल साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? सबसे पहला पॉइंट है मुगल साम्राज्य के संस्थापक कौन थे, जिसने भारत पर सोलहवीं सदी से सोलहवीं सदी से 19वीं सदी के मध्य तक शासन किया था। दोस्तों 16वीं सदी से 19वीं सदी तक यहाँ पे इन्होंने शासन किया था मुगल साम्राज्य ने। तो मुगल के तो मुगल साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? ये थे यहाँ पे बाबर। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा, बाबर। और दोस्तों इसके अंतिम शासक आपको बताना है, मुगल साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? अंतिम शासक कौन था आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर दोस्तों आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए, और आप दोस्तों इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताइए कि मुगल साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 14 आप यहाँ पे देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 है, अंतिम मुगल सम्राट और भारत में ब्रिटिश शासन के प्रतिरोध का प्रतीक कौन है या कौन था? आप यहाँ पे देखिए, अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में आपको क्वेश्चन यही पूछा कि यहाँ पे आपको ये बताना है कि मुगल साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था, और देखिए यही क्वेश्चन आ गया। तो साथियों आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट होगा, बहादुर शाह जफर द्वितीय, बहादुर शाह जफर सेकंड। साथियों मुगल साम्राज्य का जो अंतिम शासक था वो था बहादुर शाह जफर द्वितीय। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट होगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 15 देख सकते हैं, जो कि आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथियों इसी तरीके की वीडियो आपको रेगुलर मिलेंगी, ठीक है। आप रेगुलर आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे GK GS के और करंट अफेयर के भी। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है, नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली महिला और किसी भी क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाली दूसरी महिला कौन थी? यानी कि नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाली भारत में पहली महिला कौन थी? ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा दोस्तों, मदर टेरेसा। नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला माना जाता है मदर टेरेसा को, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम इसके एडमिन एंड एलाइड के एडमिट कार्ड यहाँ पे कब तक आएंगे, यानी कि A and A, A and A DRDO A and A के यहाँ पे एडमिट कार्ड कब तक आएंगे, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए आपके एडमिट कार्ड यहाँ पे 15 से 20 मार्च के बीच में, 15 से 20 मार्च के बीच में 100% रिलीज कर दिए जाएंगे। दोस्तों आपके एडमिट कार्ड यहाँ पे 100% 15 से 20 के बीच में यहाँ पे आ जाएंगे, यानी कि 15 से 20 मार्च के बीच में आपके एडमिट कार्ड रिलीज कर दिए जाएंगे। तो आपके पास देखिए समय बिल्कुल नहीं बचा है। अगर आप चाहते हैं कि हमारा सिलेक्शन डीआरडीओ में हो तो दोस्तों अगर किसी स्टूडेंट ने अभी तक भी तैयारी शुरू नहीं की है तो तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए, नहीं तो बाद में आप पछताएंगे। बाद में आप दोस्तों पछताएंगे कि हमने तो यहाँ पर तैयारी की थी लेकिन हो नहीं पाया। लेकिन तैयारी आपने कब की थी ये भी तो सोचो। तैयारी आप लास्ट टाइम में करते हो, जिस दिन एग्जाम होगा उससे 5 दिन पहले आप किताब उठानी शुरू करते हो। अरे भाई ऐसे नहीं होती तैयारी, तैयारी उसी को कहते हैं आपका एग्जाम जिस दिन वैकेंसी निकली उस दिन से ही आप उस वैकेंसी के पीछे पड़ गए हो, तैयारी कर रहे हो, रेगुलर रेगुलर पढ़ाई कर रहे हो, उसको तैयारी कहते हैं। ऐसे नहीं वन नाइट वाला सीन हो गया आपका कि भाई एक एग्जाम से एक रात पहले पढ़ो और पास हो जाओ। ये कॉलेज के एग्जाम नहीं है दोस्तों, ये कंपटीशन के एग्जाम है। तो कंपटीशन यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा है, कंपटीशन यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। अगर आपको बाकी लोगों को पीछे करना है तो कुछ ना कुछ सिलेक्टेड चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेंगी और वो सिलेक्टेड क्वेश्चंस मैं आपको यहाँ पे करा रहा हूँ। और दोस्तों बात करूं अगर मैं सिलेक्टेड क्वेश्चन की, बात करूं मैं अगर सिलेक्टेड क्वेश्चन की, तो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं तैयार कर रहा हूं। जीके जीएस के मोस्ट इंपॉर्टेंट 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके लिए मैं तैयार कर रहा हूं, जो कि दोस्तों आपको पीडीएफ के रूप में मिलेंगी, लेकिन वो पीडीएफ आपको फ्री नहीं मिलेगी। दोस्तों वो पीडीएफ आपको फ्री नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि मैंने टेक्नीशियन ए वाले स्टूडेंट को सभी कंटेंट फ्री में दिया, सारा कंटेंट फ्री में दिया और उन लोगों ने पढ़ा नहीं, इधर से उधर शेयर करते रहे वो लोग, लेकिन पढ़ा नहीं उन लोगों ने। तो दोस्तों अगर आप पढ़ना चाहते हैं रेगुलर, अगर आप रेगुलर पढ़ना चाहते हैं तो मैं क्वेश्चन आपके लिए तैयार कर रहा हूं, जो कि आपके यहाँ पे एक मार्च, एक मार्च को आपको वो पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी, लेकिन फ्री नहीं होगी। मैं आपको पूरा प्रोसेस बता दूंगा किस तरीके से आपको वो परचेज करना है, कैसे करना है, पूरा प्रोसेस मैं आपको एक सेपरेट वीडियो बना के समझा दूंगा। तो साथियों अभी के लिए तो यही इन्फॉर्मेशन है कि मैं आपके लिए रेगुलर क्लासेस तो यूट्यूब पे लेता रहूंगा और आपको पीडीएफ के रूप में मैं आपको 200 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा जीके जीएस के, उनसे बाहर तो क्वेश्चन आएंगे ही नहीं। देखिए जो मैं 200 क्वेश्चन दूंगा और जो मैं यहाँ करा रहा हूँ बिल्कुल सिलेक्टेड क्वेश्चन करा रहा हूँ, इनसे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। साथियों अगर आप यहाँ से रेगुलर क्लास करते हैं और उन 200 क्वेश्चन जो मैं आपको पीडीएफ में दूंगा उन क्वेश्चन को अगर आप तैयार करते हैं तो आपके यहाँ पे जीके जीएस में जितने भी क्वेश्चन आएंगे, 10, अगर मान लीजिए 10 क्वेश्चन जीके जीएस के आ रहे हैं तो 10 में से 10 आपके आने वाले हैं। क्यों?
क्योंकि जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं ना, बिल्कुल सिलेक्टेड क्वेश्चन। देखिए GK GS पढ़ने के लिए तो बहुत बड़ा सिलेबस है, बहुत बड़ा सिलेबस है, लेकिन सिलेक्शन उसी का होगा जो सिलेक्टेड चीज़ें पढ़ेगा। यहाँ पे जो सिलेक्टेड चीज़ें पढ़ेगा सिलेक्शन उसी का होगा। तो दोस्तों बिल्कुल सिलेक्टेड क्वेश्चन आपके लिए लेके आ रहा हूँ, 200 मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की पीडीएफ आपके लिए लेके आ रहा हूँ, लेकिन वो पीडीएफ आपके लिए फ्री नहीं होगी। मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से आपको परचेज करना है, पूरा प्रोसेस आपको एक नई सेपरेट वीडियो बनाकर समझा दूंगा और जिस दिन रिलीज करूंगा उसको उस दिन आपको सूचना मिल जाएगी, तो आप लोग बिल्कुल भी परेशान मत होइए। तो दोस्तों GK GS की क्लासेस आपके लिए रेगुलर Electrical Gopal चैनल पर आपको मिलती रहेंगी और दोस्तों बहुत जल्दी मैं आपके लिए करंट अफेयर की क्लासेस भी शुरू करने वाला हूं। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और दोस्तों Electrical Gopal को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Electrical Gopal को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ दोस्तों बिल्कुल सिलेक्टेड क्वेश्चन मैं आपके लिए कराता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।